हेलो नमस्कार फ्रेंट्स केसे हैं आप सभी मैं उम्मिद करता हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे आज बात करने वाले बाउजून E200 के बारे में दुनिया वर में मशूर कार निर्माता कमपनी बाउजून ने अपना नया इलेक्टिक कार बाउजून E200 को लौँच कर दिया है इसके बारे में आपको आज पूरी जानकारी बता हूँआ क्या रहेगी इस प्राइस चार्जिंग होने में कितना टाइम लगेगा क्या रहेगी इसकी डोप स्पीड आपको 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 इस वीडियो में बता हूँआ और आपसे एक छोटी सी रिक्वेश्ट करना चाहूँआ चैनल पे पहली बार आयो तो चैनल को सस्काइब करके बेन आइकन को जरूर प्रेस कर दिजिएगा इस एलेक्टिक कार का पुराना मोडल 2018 में चाइना में लौच कर दिया गया था और उस मोडल में कुछ कमी को पूरा करने के लिए यह वेरियंट बनाया गया इस कार को काफी स्मल डिजाइन किया गया इसके अंदर दो लोग आराम के साथ बेट सकते हैं यह कार आपको दिखने में तो बहुत छोटी लगेगी पर इससे काफी मजबूत या कूंग पाउरफुल बनाया है और इस एलेक्टिक कार में तीन दर्वाजे आपको देखने के लिए मिलेंगे फर्षट रहेगा लेपटे की तरप, दुसरा रहेगा राइट की तरप, और तिसरा रहेगा बेक यानी पीछे की ओर बात करें बैटरी के बारे में तो इसमें आपको लिटियम आईयन बैटरी देखने को मिलता है और यह बैटरी 24 किलो वर्ड हावर का रहेगा और यह बेटरी बहुत ही कम समय में full charging हो जाती है और इस बेटरी की warranty की में बात करने चाहूं 3 year के आपको यह बेटरी warranty देखने के लिए मिलेगी और 3 year के अंदर आपकी बेटरी में कुछ प्रोब्लम आएगी company से replacement करके आपको new battery provided करवाएगी अब बात करें range के बारे में या कहूं single charging करने पे आप इसे 210 से लगा के 270 तक चला पाएंगे जो की normal electric car नहीं चल पाती है और जो यह car range देती है यह normal आदमी के लिए daily use के लिए copy होता है और इस बाउजन A200 में extra system लगाया गया है जिसको अपन कहेंगे remote interactive जिसके दुआरा आप इसमें charging, parking navigation, power supply एसी चीजों का information रख सकते हैं Top Speed की बात करें तो इसमें आपको 80 km per hour या कहूं एक गंटे के अंदर या 80 km तक की दूरी तई करेगी गायडी को ऐसा design किया गया है कि आप इसे कितना भी कम जगह हो या कूं कितना भी भीड़ बाल इलाका हो आप इसको आराम से चला सकते हैं या कहें बहुत ही एक छोटी small electric car इसको बनाय गया है बात करें या गाड़ी कौन-कौन से देशों में available हो गई है इस कार को अगले साल यानि की 2018 में launch किया था और आने वाले सालों में या इंडिया में आपको देखने के लिए मिलेगी वेसे दोस्तों पाउजून कंपनी वह एम्टी मोटर्स के साथ मिलकर काम कर रही है या मिलकर इंडिया में पाउजून E200 को बहुत जल्दे launch करने की तियारी में लगी होई है किसी लगी या इलेक्टिक कार आपको अपने राई कमेंट सेशन में लिखिएगा और कुछ प्रोब्लम आए तो भी कमेंट सेशन में लिखिएगा मिलते हैं प्रेंट्स नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए इसाच आता हूँ बाई बाई